नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 6 दिसंबर, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। जाने बीपीएससी शिक्षक भर्ती फेज 2 परीक्षा से जुड़े गाइडलाइन। नीतीश सरकार की इस योजना का लाभ उठाकर पाएं 5 लाख रुपए। विश्वविद्यालयों में आउटसोर्सिंग से होगी 3000 सफाई कर्मियों की नियुक्ति। आज होने वाली इंडी गठबंधन की बैठक टली, इस दिन होगी अगली बैठक। रोहित शर्मा के बाद भारतीय टीम के टेस्ट कप्तान को लेकर आकाश चोपड़ा ने इस खिलाड़ी को बताया मजबूत दावेदार। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। IGNOU में stenographer एवं junior assistant पदों पर निकली भर्ती। Indira Gandhi national open university की ओर से stenographer एवं जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट के 102 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह सेंट्रल यूनिवर्सिटीज रिक्रूटमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट exams.nta.ac.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 21 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार ने मान्यता प्राप्त बोर्ड संस्थान से 12वीं उत्तीर्ण किया हो। इसके साथ ही कंप्यूटर में अंग्रेजी में 40 शब्द प्रति मिनट एवं हिंदी में 35 शब्द प्रति मिनट टाइपिंग स्पीड हो। stenographer पदों के लिए शॉर्ट हैंड 80 शब्द प्रति मिनट होना आवश्यक है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख ले। जाने बीपीएससी शिक्षक भर्ती फेज 2 परीक्षा से जुड़े गाइडलाइन। बीपीएससी शिक्षक भर्ती के दूसरे चरण की परीक्षा की शुरुआत 7 दिसंबर से होने वाली है। ऐसे में इसको लेकर बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से पूरी तैयारी कर ली गई है। इसी कड़ी में बीते दिन बीपीएससी के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस परीक्षा में शामिल होने के लिए लगभग 8,41,835 अभ्यर्थी के द्वारा आवेदन किया गया है। उन्होंने स्पष्ट कहा है कि इस बार OMR seat में ही रोल नंबर भरना होगा, इसमें गोला भरना है। OMR seat पर एक गोला के अतिरिक्त अन्य गोला या किसी तरह की डॉट न लगाएं। उन्होंने बताया कि दिव्यांग अभ्यर्थियों को स्क्राइब उपलब्ध कराने के लिए जिला स्तर पर जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा श्रुति लेखकों की सूची तैयार कर दिव्यांग अभ्यर्थी वाले केंद्र को उपलब्ध कराएंगे। वहीं अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र में परीक्षा शुरू होने के 2.5 घंटे पहले प्रवेश दिया जाएगा। परीक्षा केंद्र में अभ्यर्थियों की गहन जांच के साथ ई एडमिट कार्ड एवं आधार कार्ड से मिलान करने के बाद ई एडमिट कार्ड का बारकोड स्कैनिंग किया जाएगा और फिर फोटो का मिलान कर केंद्र में प्रवेश करने की अनुमति दी जाएगी। इसके अलावा अगर परीक्षा के दौरान कोई मुन्ना भाई पकड़ा जाता है तो उनकी खैर नहीं होगी। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में अभ्यर्थी ध्यान देंगे कि उन्होंने जो कॉम्बिनेशन रखा है उसी सब्जेक्ट के सवाल का हल करे। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे Kurkihar के बारे में। Kurkihar गया जिले के वजीरगंज प्रखंड अंतर्गत बोधगया से तपोवन पथ में वजीरगंज से 4 किलोमीटर पूर्व में स्थित है। ऐतिहासिक दृष्टिकोण से यह स्थान बहुत महत्वपूर्ण है। Kurkihar का संबंध बौद्ध धर्म एवं सनातन संस्कृति से जुड़ा हुआ है। यहाँ से खुदाई के दौरान भगवान बुद्ध की अनेकों कलाकृतियां मिली है जो कि अष्टधातु एवं कीमती काले पत्थरों से बनी हुई हैं।
सुरक्षा के लिहाज से यहाँ पाए गए बहुमूल्य कलाकृतियों को patna संग्रहालय में संरक्षित रखा गया है। इस स्थान का अवलोकन महान पुरातत्वविद कनिंघम ने भी किया था। कनिंघम ने पहले 1861 से 62 में और फिर 1879 से 80 में Kurkihar का दौरा किया। उनके अनुसार यह स्थल करीब 600 वर्ग फीट चौड़ा और करीब 25 फीट ऊंचा था। उन्होंने यहाँ कई बौद्ध तस्वीरों के अलावा मन्नत स्तूपों को भी देखा। उनके अनुसार इस स्थान का विस्तार कई सौ फीट उत्तर से दक्षिण तक पंक्तिबद्ध था। यहाँ से प्राप्त शिलालेखों में देवपाला, राज्यपाला, महिपाल और विग्रहपाला तृतीय का उल्लेख है, जो 1074 ईस्वी तक शासक रहे थे। Kurkihar एक ऐसा स्थान है जहाँ सनातन संस्कृति से जुड़ी काफी मूर्तियां संरक्षित है। यह स्थान पर्यटकों को भारतीय इतिहास के गौरव से रूबरू कराता है और वैभवशाली शिल्प कलाकारों के हुनर को प्रदर्शित करता है। 6 दिन बाद एक्शन में CM Nitish, कैबिनेट बैठक में 23 एजेंडों पर मुहर। बीते दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में आयोजित की गई कैबिनेट की बैठक में कुल 23 एजेंडों पर मुहर लगाई गई, जिसमें एक एजेंडा यह भी रहा कि बिहार में कबड्डी खेल को बढ़ावा देने के लिए और बिहार की ब्रांडिंग राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर करने के लिए प्रो कबड्डी लीग में patna पायरेट्स टीम को बिहार वित्त नियमावली के तहत बिहार खेल प्राधिकरण द्वारा प्रायोजित किया जाएगा। इसके अलावा 400 इलेक्ट्रिक बसों की खरीद की स्वीकृति दी गई। दंत चिकित्सा सेवा नियमावली 2023 को स्वीकृति दी गई है। मोतिहारी और बेतिया में ऑडिटोरियम बनाने पर स्वीकृति दी गई। बिहार सचिवालय सेवा संशोधन नियमावली 2023 को स्वीकृति दी गई। बिहार सरकार सेवा नियमावली के तहत हिलसा के तत्कालीन सीओ को बर्खास्त किया गया। इलेक्ट्रिक वाहन एवं इलेक्ट्रिक वाहनों के चार्जिंग स्टेशनों को स्थापित करने के लिए बिहार इलेक्ट्रिक वाहन नीति 2023 को स्वीकृति दी गई। इसके साथ ही इस बैठक में अन्य कई महत्वपूर्ण एजेंडों पर मुहर लगाई गई है। विश्वविद्यालयों में आउटसोर्सिंग से होगी 3000 सफाई कर्मियों की नियुक्ति। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा स्वच्छता रैंकिंग में जिम्मेदारी और बदलती मांग के अनुकूल प्रदर्शन नहीं कर रहे उच्च शिक्षण संस्थानों में साफ सफाई को दुरुस्त करने के लिए एक खास पहल की शुरुआत की गई है, जिसके तहत राष्ट्रीय स्तर पर उच्च शिक्षण संस्थानों की स्वच्छता रैंकिंग में पिछड़े रहे राज्य के सभी 15 परंपरागत विश्वविद्यालयों और 268 अंगीभूत महाविद्यालयों में साफ सफाई की बेहतर व्यवस्था सुनिश्चित करने के लिए आउटसोर्सिंग से 3000 सफाई कर्मी और पर्यवेक्षक की नियुक्ति की जाएगी। इसको लेकर शिक्षा सचिव वैद्यनाथ यादव के द्वारा सभी कुल सचिवों को जानकारी दे दी गई है। ये नियुक्तियां शिक्षा विभाग की ओर से चयनित एजेंसियों के माध्यम से की जाएगी। बता दें कि इस व्यवस्था हेतु कुल 100 एजेंसी का चयन किया गया है जो हाउसकीपिंग की सेवा उपलब्ध कराएंगे और इन सभी सफाई कर्मियों के हित में लेबर एक्ट और उससे संबंधित प्रावधानों को सख्ती से अनुपालन सुनिश्चित कराया जाएगा। मालूम हो कि इन सफाई कर्मियों को प्रति माह 11,903 रुपए और पर्यवेक्षक को 12,245 रुपए प्रति माह मिलेंगे।
हज यात्रा 2024 के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू। अगर आप भी उनमें से हैं जो वर्ष 2024 में हज यात्रा करना चाहते हैं तो बता दें कि हज कमेटी ऑफ इंडिया के द्वारा हज यात्रा 2024 के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया की शुरुआत कर दी गई है और इसके लिए अंतिम तारीख 20 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। मालूम हो कि इस बात की जानकारी केंद्रीय हज कमेटी के CEO Liaquat Ali के द्वारा दी गई है। ऐसे में इच्छुक लोग अपना आवेदन पत्र हज कमेटी ऑफ इंडिया की वेबसाइट hajcommittee.gov.in पर और मोबाइल ऐप हज सुविधा से भर सकते हैं। ऑनलाइन हज आवेदन के लिए जिन दस्तावेजों की जरूरत होगी उनमें passport size photo, Aadhaar card, corona vaccine की 2 खुराक का प्रमाण पत्र, ग्रुप लीडर के बैंक खाते का कैंसल चेक और पते का प्रमाण पत्र की कॉपी शामिल है। बता दें कि दी गई जानकारी के अनुसार हज आवेदकों के पास मशीन पठनीय पासपोर्ट होना अनिवार्य है, जो हज आवेदन पत्र भरने की अंतिम तिथि या उससे पहले का जारी किया होना चाहिए और जिसकी वैधता कम से कम 31 जनवरी 2025 तक होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी आप वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। बिहार में अब शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मचारियों को मिलेगी चाइल्ड केयर लीव। राज्य के अन्य सरकारी कर्मचारियों को भांति बिहार के विश्वविद्यालयों, अंगीभूत कॉलेजों, संबद्ध और स्वशासित कॉलेजों के हजारों शिक्षक एवं शिक्षकेतर कर्मचारियों को चाइल्ड केयर लीव देने की तैयारी की जा रही है। बता दें कि इसको लेकर बिहार राज्य उच्चतर शिक्षा परिषद के द्वारा पहले ही अपनी सहमति दे दी गई है। चूंकि चाइल्ड केयर लीव की सुविधा देने का संबंध वित्तीय प्रावधानों से जुड़ा है, हालांकि फिलहाल इस प्रस्ताव को शिक्षा विभाग की सहमति के लिए भेजा गया है। मालूम हो कि चाइल्ड केयर लीव में राज्य सरकार के कर्मचारियों में महिलाओं को पूरी सर्विस में कुल 2 साल की और पुरुष को 15 दिन की छुट्टी दी जाती है। यह सुविधा राज्य सरकार के सभी कर्मचारियों को दी जा रही है, लेकिन अब तक यह सुविधा उच्च शिक्षण संस्थानों, विशेषकर राज्य के सभी विश्वविद्यालयों के शिक्षकों एवं शिक्षकेतर कर्मचारियों को अभी तक यह सुविधा प्राप्त नहीं है। नॉन इंटरलॉकिंग कार्य की वजह से कई ट्रेनें रद्द तो कुछ के रूट डाइवर्ट। पूर्व मध्य रेल के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि दक्षिण मध्य रेलवे के विजयवाड़ा एवं सिकंदराबाद मंडल में चल रहे नॉन इंटरलॉकिंग काम की वजह से 10 ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है, तो वहीं 2 ट्रेन के रूट को डाइवर्ट कर दिया गया है। ऐसे में जिन 10 ट्रेनों के परिचालन को रद्द किया गया है उनमें गाड़ी संख्या 03247 और 03248 दानापुर SMVT Danapur special, गाड़ी संख्या 03241 और 03242 दानापुर SMVT Danapur special, गाड़ी संख्या 03251 और 03252 दानापुर SMVT Danapur special, गाड़ी संख्या 22353 और 22354 patna SMVT Patna Humsafar express, गाड़ी संख्या 12521 और 12522 बरौनी एर्नाकुलम बरौनी राप्ती सागर एक्सप्रेस के नाम शामिल है। वहीं जिन 2 ट्रेनों के रूट को डाइवर्ट किया गया है उनमें गाड़ी संख्या 12295 और 12296 SMVT Danapur SMVT Sanghamitra express के नाम शामिल हैं। ऐसे में अगर आप इस ट्रेन से सफर करने वाले हैं तो एक बार इससे जुड़ी जानकारी जरूर चेक कर ले।
बिहार भवन एवं सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड में निबंधन नवीकरण हेतु सूचना। बिहार सरकार के श्रम संसाधन विभाग के द्वारा IPRD Bihar के तहत पोस्ट शेयर कर बिहार भवन एवं सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड में निबंधन नवीकरण हेतु निर्माण श्रमिकों के लिए सूचना जारी की गई है, जिसके अंतर्गत बताया गया है कि बोर्ड में पूर्व से निबंधित निर्माण श्रमिक जिनका निबंधन समाप्त हो गया है अथवा शीघ्र समाप्त होने वाला है, वे अपना ऑनलाइन निबंधन नवीकरण दिनांक 31 दिसंबर 2023 के पूर्व करा ले। निबंधन नवीकरण के लिए वेबसाइट https://bocw.bihar.gov.in अथवा नजदीकी कॉमन सर्विस सेंटर से संपर्क करें। बता दें कि बोर्ड में निबंधित श्रमिकों के लिए संचालित की जाने वाली योजनाओं में मातृत्व लाभ, विवाह सहायता, मृत्यु अनुदान, दाह संस्कार, शिक्षा के लिए सहायता, चिकित्सा सहायता, नकद पुरस्कार, पितृत्व लाभ और वार्षिक चिकित्सा सुविधा शामिल है। वहीं इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जिला श्रम कार्यालय 0612252555 8 पर संपर्क किया जा सकता है। कर्नाटक में बिहार के 7 मजदूरों की मौत पर CM Nitish मर्माहत। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कर्नाटक के विजयपुरा के अलियाबाद औद्योगिक क्षेत्र में एक निजी खाद्य प्रसंस्करण इकाई के गोदाम में लगभग 100 टन मकई के बोर के नीचे दब जाने से बिहार में 7 मजदूरों की हुई मौत पर मर्माहत है। उन्होंने इस घटना को काफी दुखद बताया है। मुख्यमंत्री ने इस घटना के मृत मजदूरों के शोक संतप्त परिवारों को दुख की इस घड़ी में धैर्य धारण करने की शक्ति प्रदान करने की ईश्वर से प्रार्थना की है। मुख्यमंत्री ने इस घटना में बिहार के मृतक मजदूरों के परिजनों को मुख्यमंत्री राहत कोष से 2-2 लाख रुपए अनुग्रह अनुदान देने की घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने दिल्ली में बिहार के स्थानिक आयुक्त को स्थिति का जायजा लेने तथा हर संभव सहायता उपलब्ध कराने एवं मृत मजदूरों के पार्थिव शरीर को उनके पैतृक गांव पहुंचाने के लिए सभी समुचित व्यवस्था करने का निर्देश दिया है। साथ ही इस हादसे में घायल हुए लोगों के समुचित इलाज की व्यवस्था सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है और उनके शीघ्र स्वस्थ होने की कामना की है। छात्रों और शिक्षकों को 100% अटेंडेंस का निर्देश। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के बेतिया आगमन को लेकर जिले में शिक्षा विभाग की ओर से तैयारियां तेज कर दी गई है। लेखा और योजना के जिला कार्यक्रम पदाधिकारी सह बेतिया की प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी अलका सहाय के द्वारा सभी प्रधानाध्यापकों को छात्र छात्राओं की उपस्थिति से लेकर शिक्षकों तक की उपस्थिति को 100% रखने का निर्देश दिया गया है। इसके साथ ही विद्यालय में रंग रोगन से लेकर मरम्मती का कार्य पूरा करने का भी निर्देश दिया गया है। बता दें कि विशेषकर उन छात्रों की उपस्थिति पर निगरानी रखने का निर्देश दिया गया है जो कक्षा 11वीं और 12वीं में पढ़ते हैं। वहीं सभी विद्यार्थियों को स्कूल ड्रेस में ही विद्यालय आने का निर्देश दिया गया है। विद्यालय के परिसर का साफ सुथरा रखने को भी कहा गया है और विद्यालय के शौचालय में हैंड वॉश की उपलब्धता को सुनिश्चित करने का भी निर्देश दिया गया है।
नीतीश सरकार की इस योजना का लाभ उठाकर पाएं 5 लाख रुपए। राज्य के लोगों को रोजगार मिल सके इसके लिए नीतीश सरकार की ओर से एक योजना के तहत 5 लाख रुपए उपलब्ध करवाए जाएंगे, जो बतौर अनुदान होगा। दरअसल सरकार की ओर से प्रखंडों और सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों को जिला मुख्यालय से जोड़ने के साथ ही जनता को परिवहन सुविधा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से बस खरीदने के लिए अनुदान देने की घोषणा की गई है। और बिहार सरकार की इस योजना का नाम है मुख्यमंत्री प्रखंड परिवहन योजना, जिसके तहत पात्र व्यक्ति को बस खरीद लेने के बाद राज्य सरकार की ओर से उस व्यक्ति को 5 लाख रुपए तक की मदद दी जाएगी। इसको लेकर अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। वहीं ऐसे लोग जो इसका लाभ लेना चाहते हैं वह आज यानी कि 6 दिसंबर से 27 दिसंबर तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि ऑनलाइन आवेदन करने के दौरान आधार कार्ड, जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र और मैट्रिक के प्रमाण पत्र की जरूरत होगी। इसके साथ ही आवेदक के पास ड्राइविंग लाइसेंस भी होना अनिवार्य है। परिवहन विभाग ने तय दिशा के निर्देश के अनुसार प्रत्येक प्रखंड के 7 लोगों को योजना का लाभ मिलेगा, जिनमें अनुसूचित जाति के 2, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के 2, पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक वर्ग और सामान्य वर्ग के एक एक व्यक्ति शामिल होंगे। प्रिंटिंग प्रेस से लाखों रुपए की नकली किताबें जब्त। बीते दिन भारती भवन के स्टाफ एवं कदम कुआं थाने की पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर बिहार की राजधानी patna के कदम कुआं में प्रिंटिंग प्रेस के आड़ में भारती भवन की डुप्लीकेट किताब छापने वालों पर कार्रवाई करते हुए छापेमारी कर लाखों रुपए के नकली किताब बरामद किए गए। बता दें कि यह कारोबार कदम कुआं थाना क्षेत्र के राजेंद्र नगर रोड नंबर 10 में किया जा रहा था। इस बारे में भारती भवन के अधिकारी फरमान के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि गुप्त सूचना मिली थी कि भारती भवन के डुप्लीकेट किताबों को छापा जा रहा है, जिसे लेकर छापेमारी की गई। यहां से भारी मात्रा में डुप्लीकेट किताब बरामद किया गया है। उन्होंने बताया कि यहां प्रिंटिंग प्रेस की आड़ में डुप्लीकेट किताब का कारोबार किया जा रहा था। यहां कक्षा 4, 5 और 6 की किताबें ज्यादातर छापी जा रही थी और बिहार, झारखंड के कई जगहों पर बेची जा रही थी। बिहार के इन जिलों में हो सकती है बारिश, ठंड से बढ़ेगी ठिठुरन। बंगाल की खाड़ी में उठ रहे चक्रवाती तूफान का असर बिहार में दिख रहा है। मौसम विभाग की ओर से अलर्ट जारी किया गया है। बताया गया है कि चक्रवाती तूफान का असर बिहार में भी देखने को मिल सकता है। दक्षिण पश्चिम और दक्षिण मध्य बिहार के जिलों में हल्की बारिश की संभावना भी जताई गई है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार आने वाले दिनों में और अधिक सर्दी पड़ सकती है। अगले हफ्ते बिहार में तेज हवाओं के साथ बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने कहा है कि चक्रवाती तूफान मिचौंग के प्रभाव से 6 और 7 दिसंबर को राज्य के कई हिस्सों में बारिश होने की संभावना है। इस दौरान sitamarhi, मधुबनी, muzaffarpur, sheohar, samastipur, पूर्णिया, katihar, patna, भागलपुर और आसपास के इलाकों में बारिश हो सकती है। इसके बाद मौसम में बदलाव की संभावना है। मौसम विज्ञान केंद्र patna के अनुसार अगले 3 दिनों तक सुबह के समय अधिकांश हिस्सों में मध्यम स्तर का कोहरा छाया रहेगा।
आज बिहार में यहां लग रहा रोजगार मेला। अगर आप रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार के पश्चिम चंपारण जिला में आज यानी कि 6 दिसंबर को रोजगार मेला का आयोजन किया जाने वाला है। मालूम हो कि आयोजन श्रम संसाधन विभाग के द्वारा पश्चिम चंपारण जिला मुख्यालय बेतिया स्थित नियोजनालय में सुबह 11 बजे से शाम 4 बजे तक आयोजित किया जाने वाला है। ऐसे में वो लोग जो इस रोजगार मेला में शामिल होना चाहते हैं उन्हें NCS portal पर अपना निबंधन कराना अनिवार्य होगा। वहीं आयोजन स्थल पर अभ्यर्थियों को रोजगार हेतु आवेदन और बायोडाटा लेकर पहुंचना होगा। बता दें कि अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए जिला नियोजनालय में दूरभाष संख्या 06254295737 पर हेल्प सेंटर की भी सुविधा रखी गई है। विशेष जानकारी के लिए अभ्यर्थी हेल्प सेंटर पर संपर्क कर सकते हैं। फरार आईपीएस आदित्य कुमार ने patna कोर्ट में किया सरेंडर। भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप में पिछले 7 माह से फरार चल रहे गया के तत्कालीन एसएसपी आदित्य कुमार के द्वारा बीते दिन patna सिविल कोर्ट में आत्मसमर्पण कर दिया गया। वहीं सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर उन्होंने बीते दिन patna के आर्थिक अपराध के विशेष न्यायालय में आत्मसमर्पण कर नियमित जमानत की अर्जी दायर की। जानकारी के मुताबिक दोनों पक्षों को सुनने के बाद उनकी जमानत याचिका रद्द कर दी गई है। मालूम हो कि बिहार कैडर के 2011 बैच के आईपीएस अधिकारी आदित्य कुमार को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 2 हफ्ते में सरेंडर करने का आदेश दिया गया था। कोर्ट के आदेश की अंतिम तारीख 6 दिसंबर को समाप्त होने वाली थी, लेकिन उससे पहले आदित्य कुमार के द्वारा कोर्ट के सामने सरेंडर कर दिया गया। बता दें कि उन पर आरोप है कि आईपीएस अधिकारी आदित्य कुमार के द्वारा अपने ऊपर दायर शिकायत खत्म कराने और बेहतर पोस्टिंग के लिए अपने दोस्त अभिषेक कुमार से डीजीपी का फोन करवाया गया था। मालूम हो कि आदित्य कुमार पर शराब माफिया से साठगांठ कर अवैध कमाई करने का भी आरोप है। आज होने वाली इंडी गठबंधन की बैठक टली, इस दिन होगी अगली बैठक। आज यानी कि 6 दिसंबर को कांग्रेस के द्वारा देश की राजधानी दिल्ली में इंडी गठबंधन के सदस्यों की बैठक बुलाई गई थी, जिसे रद्द कर दी गई है। दरअसल आज होने वाले इस बैठक में शामिल होने के लिए कई नेताओं के द्वारा किनारा कर लिया गया था। मालूम हो कि बीते दिनों पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के द्वारा बैठक में शामिल न होने की पुष्टि कर दी गई थी। उन्होंने कहा था कि उन्हें इस बैठक की जानकारी नहीं थी, इसलिए वो बैठक में शामिल नहीं होंगी। वहीं दूसरी ओर अखिलेश यादव भी इस बैठक में शामिल नहीं हो रहे हैं। ऐसे में चल रही मीडिया खबरों के अनुसार यह बैठक कई नेताओं के शामिल न होने की वजह से फिलहाल के लिए स्थगित कर दिया गया है। हालांकि इस पर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के द्वारा कहा गया है कि इंडी गठबंधन की अगली बैठक 17 दिसंबर को आयोजित की जाएगी। लोकसभा में गिरिराज का खुलासा, मोदी राज में बिहार में बिछा सड़कों का जाल। बीते दिन लोकसभा में प्रश्नकाल के दौरान बिहार से जुड़ी विकास योजनाओं को लेकर हो रही बातचीत के दौरान कैबिनेट मंत्री गिरिराज सिंह के द्वारा पाटलिपुत्र संसदीय क्षेत्र के सांसद रामकृपाल यादव के सवालों का जवाब देते हुए कहा गया कि बिहार में फेज 1 और फेज 2 के तहत सिर्फ उग्रवाद प्रभावित क्षेत्रों की सड़कों का निर्माण बाकी है, जबकि फेज 3 के तहत बनने वाली कुल 6162 किलोमीटर लंबी सड़कों के निर्माण के लक्ष्य में अब तक 5065 किलोमीटर सड़कें स्वीकृत हो चुकी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि संसद का शीतकालीन सत्र की शुरुआत 4 दिसंबर 2023 से हुई है, जिसमें बिहार के सांसद राज्य से जुड़े कई योजनाओं को लेकर नियमित रूप से सवाल किए जा रहे हैं।
CM Nitish के इंडी गठबंधन की बैठक से दूरी बनाने पर चिराग पासवान का बयान। 6 दिसंबर को दिल्ली में आयोजित होने वाले इंडी गठबंधन की बैठक में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नहीं शामिल होने को लेकर लोजपा रामविलास के मुखिया चिराग पासवान के द्वारा निशाना साधते हुए कहा गया है कि जैसे बिहार में मुख्यमंत्री जी और उनकी नीतियां फ्लॉप साबित हुई हैं, पुनः एक बार विपक्ष को एकजुट करने की नीति भी विफल हो गई। नीतीश कुमार जी का नेतृत्व विपक्ष के किसी भी नेताओं को स्वीकार्य नहीं था, इसलिए ताश के पत्ते की तरह लोकसभा चुनाव से पूर्व ही बिखर गया। उन्होंने कहा कि 3 राज्यों में करारी हार से स्पष्ट पता चल गया है कि नीतीश कुमार जी की अगुवाई वाला महागठबंधन प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व वाले एनडीए गठबंधन के सामने ढेर हो गया। कल होने वाली विपक्ष की बैठक में नीतीश कुमार जी का शामिल न होना साफ जाहिर करता है कि मुख्यमंत्री जी हार से डर गए हैं और हमेशा की तरह पिछले दरवाजे से भागने के प्रयास में हैं। नीतीश कुमार जी ये तो अभी शुरुआत ही है, आने वाले दिनों में देखते जाइए क्या होता है। हालांकि आज होने वाले इंडी गठबंधन की इस बैठक को टाल दिया गया है। रोहित शर्मा के बाद भारतीय टीम के टेस्ट कप्तान को लेकर आकाश चोपड़ा ने इस खिलाड़ी को बताया मजबूत दावेदार। भारतीय टीम को दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ खेले जाने वाले 2 टेस्ट मैचों की सीरीज में भारतीय टीम की कप्तानी रोहित शर्मा के द्वारा की जा रही है। ऐसे में इसको लेकर पूर्व भारतीय क्रिकेटर आकाश चोपड़ा के द्वारा अपने यूट्यूब चैनल पर बताया गया कि अगर रोहित शर्मा अपनी कप्तानी छोड़ने का फैसला लेते हैं तो उनकी जगह टेस्ट कप्तान कौन हो सकता है। उन्होंने कहा कि मैं लंबे समय के बारे में बात कर रहा हूँ, यह शुभमन गिल हो सकते हैं। मैं इस समय की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इस भविष्य के बारे में बात कर रहा हूँ। ऋषभ पंत एक और मजबूत दावेदार है। ऋषभ पंत बतौर टेस्ट क्रिकेटर 24 कैरेट गोल्ड है। पंत गेम चेंजर है। एक बार जब रोहित शर्मा टेस्ट कप्तानी छोड़ेंगे तो आप इन 2 विकल्प पर गौर कर सकते हैं। इसके साथ उन्होंने साउथ अफ्रीका के साथ होने वाले सीरीज को लेकर कहा कि भारत जीत सकता है, लेकिन यह बिल्कुल भी आसान नहीं होगा क्योंकि ये केवल 2 मैचों की टेस्ट सीरीज है। 2 मैचों की टेस्ट सीरीज में ड्रॉ होने के मौके कम है। हमें स्थितियों को समझने में समय लगेगा। भले ही हम यहां पहुंचने के बाद पूरी तरह तैयार हों, लेकिन फिर भी दक्षिण अफ्रीका से पार पाना आसान नहीं होगा। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। भारत के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित डकैती की पहली घटना 1907 में चिंगरीपोटा रेलवे स्टेशन पर हुई। फिराक गोरखपुरी 1926 में अपने साहित्यिक जीवन के आरंभिक समय में ब्रिटिश सरकार के राजनीतिक बंदी बनाए गए थे। भारत के अयोध्या में स्थित बाबरी मस्जिद का विवादास्पद ढांचा 1992 में गिरा दिया गया। इसके साथ ही भारत के अनेक हिस्सों में दंगे भड़क उठे। केंद्रीय बैंक ने 2008 में रेपो रेट और रिवर्स रेट में 1% की कटौती की। भारत व चीन की सेनाओं के बीच संयुक्त युद्धाभ्यास exercise hand in hand 2008 Karnataka के बेलगांव में प्रारंभ हुआ। मध्य प्रदेश के प्रमुख सामाजिक और राजनीतिक कार्यकर्ता बृजलाल बियानी का 1896 में जन्म हुआ। एक बहुजन राजनीतिक नेता भीमराव अंबेडकर का 1956 में निधन हुआ। परमवीर चक्र सम्मानित भारतीय सैनिक मेजर होशियार सिंह का 1998 में निधन हुआ। हिंदी फिल्मों की प्रसिद्ध अभिनेत्री बीना राय का 2009 में निधन हुआ। भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी डॉक्टर ब्रह्मदेव शर्मा का 2015 में निधन हुआ। प्रसिद्ध भारतीय चरित्र अभिनेता राम मोहन का 2015 में निधन हुआ। आज के दिन को महापरिनिर्वाण दिन के रूप में भी मनाया जाता है।
वायरल खबर में आज हम बात करेंगे ईवीएम पर प्रतिबंध के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे ईवीएम पर प्रतिबंध के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि चैनल पर एक वीडियो में दावा किया गया है कि प्रधानमंत्री ने ईवीएम पर प्रतिबंध के खिलाफ धमकी भरा बयान दिया है। पीआईबी ने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा झूठा है, पीएम की ओर से ऐसा कोई बयान नहीं दिया गया है। ऐसे वीडियो शेयर करने से बचें। अगर फोन हो जाए चोरी तो ऐसे फोन पे और गूगल पे यूपीआई आईडी करे बंद। क्या आपने कभी सोचा है कि अगर आपको मोबाइल फोन खो गया हो या चोरी हो जाए तो आप कैसे अपने गूगल पे, फोन पे, पेटीएम और यूपीआई आईडी को ब्लॉक कर सकेंगे? बता दें, गूगल पे यूपीआई आईडी बंद करने के लिए आपको सबसे पहले किसी फोन से 18004190157 नंबर डायल करें। इसके बाद कस्टमर केयर को पेटीएम अकाउंट ब्लॉक करने की जानकारी देनी होगी। एंड्रॉयड यूजर्स को गूगल फाइंड my phone को किसी पीसी या फिर फोन पर लॉगिन करना होगा। इसके बाद गूगल पे के सारे डेटा को रिमोटली डिलीट करना होगा। इसके बाद आपका गूगल पे अकाउंट अस्थायी तौर पर ब्लॉक हो जाएगा। अगर आप iOS users हैं तो फाइंड my app और अन्य एप्पल ऑथराइज्ड टूल से सारा डेटा डिलीट करके गूगल पे अकाउंट ब्लॉक कर सकते हैं। वहीं इसके अलावा फोन पर यूपीआई आईडी बंद करने के लिए आप सबसे पहले 02268727374 या फिर 08068727374 नंबर पर कॉल करें। जिस मोबाइल नंबर से यूपीआई आईडी लिंक है उसके खिलाफ शिकायत दर्ज करें। ओटीपी पूछने पर आपको सिम कार्ड या डिवाइस खोने के ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद आपको कस्टमर केयर से कनेक्ट किया जाएगा, जहां से आप कुछ जानकारी देकर यूपीआई आईडी ब्लॉक कर सकते हैं। चंद्रमा से वापस धरती की कक्षा में पहुंचा चंद्रयान 3 का प्रोपल्शन मॉड्यूल। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के द्वारा चंद्रयान 3 के प्रोपल्शन मॉड्यूल को लेकर एक नया अपडेट दिया गया है। बता दें कि यह अपडेट इसरो के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर दिया गया है, जिसके तहत चंद्रयान 3 का प्रोपल्शन मॉड्यूल वापस से पृथ्वी की कक्षा में पहुंच गया है। इसरो के द्वारा ट्वीट कर लिखा गया है कि चंद्रयान 3 का प्रोपल्शन मॉड्यूल एक सफल चक्कर लगाता है। एक अन्य अनूठे प्रयोग में पीएम को चंद्र कक्षा से पृथ्वी की कक्षा में लाया गया है। एक कक्षा उत्थान पैंतरेबाजी और एक ट्रांस अर्थ इंजेक्शन पैंतरेबाजी ने पीएम को पृथ्वी बद्ध कक्षा में स्थापित किया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 14 जुलाई 2023 को अंतरिक्ष यान को SDSC SHAR से LVM3-M4 वाहन पर लॉन्च किया गया था। सेंसेक्स निफ्टी नई ऊंचाई पर हुआ बंद। बीते दिन कारोबार के अंत में सेंसेक्स और निफ्टी नई ऊंचाई पर बंद हुआ। बता दें कि अंत में सेंसेक्स 431.02 अंक यानी 0.63% की बढ़त के साथ 69,296.14 के स्तर पर बंद हुआ, तो वहीं निफ्टी 168.30 अंक यानी 0.81% की बढ़त के साथ 20,855.10 के स्तर पर बंद हुआ। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन जिन शेयरों में सबसे ज्यादा एक्शन देखा गया उनमें Honasa consumer, SpiceJet, Eureka Forbes, Adani green energy, M&M financial services, Unichem laboratories, DCB bank, Gulshan Polyols और ब्रिगेड एंटरप्राइजेज के नाम शामिल है। मालूम हो कि इनमें से कई शेयर बढ़त के साथ बंद हुए तो वहीं कई शेयर गिरावट के साथ। हम प्रतिदिन आपसे 5 ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए 5 सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के फिरोजाबाद का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? Option A Chandranagar, option B Harigarh, option C Gauriganj, option C Chhatrapati Shahuji Maharaj Nagar. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए चंद्रनगर। अगला सवाल, हाल ही में किस तिथि को सीमा सुरक्षा बल का 59वां स्थापना दिवस मनाया गया है? Option A 1 December, option B 2 December, option C 3 December, option D 4 December. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 1 दिसंबर। अगला सवाल, हाल ही में किस राज्य में 23वां हॉर्नबिल महोत्सव शुरू हुआ है? Option A Assam, option B Manipur, option C Tripura, option D Nagaland. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी नागालैंड। अगला सवाल, रामकृष्ण मिशन की बिहार में पहली शाखा निम्न में से कहां खुली? Option A Bhagalpur, option B Danapur, option C Patna, option D Dehri. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी patna. अगला सवाल, भागलपुर में 1866 में ब्रह्म समाज की शाखा किसने स्थापित की थी? Option A Devaki Nandan Lal, option B doctor Krishna Nandan Ghosh, option C Deep Narayan Singh, option D Guru Prasad Sen. इसका सही उत्तर है option B doctor Krishna Nandan Ghosh. बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सुजीत गोप, विवेक मिश्रा, राजकिशोर महतो, गोनर शर्मा, राजीव कुमार, अनवर करीम खान, गोलू कुमार, अतीक खान, सुनील कुमार मंडल, मोहम्मद सकीर हुसैन, बाबूलाल मरांडी, वेद प्रकाश सिंह, अहमद, उमेश तांती, मंजीत कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, बिहार का कौन सा जिला आपका मन पसंदीदा जिला है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।